chicken shawarma बनाने के लिए 250 ग्राम चिकन लेके उसको क्लीन करके रखा है। उसमें काली मिर्ची पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, आपके पास तंदूरी मसाला है तो तंदूरी मसाला भी सब वन बाई फोर के हिसाब से डाल दीजिए। उसमें एक स्पून सोया सॉस, एक स्पून अदरक लहसुन पेस्ट, दही डालकर अच्छे से मिला के दो घंटे के लिए ढक के रख देंगी। अब इसके लिए सब्ज़ी के लिए पत्ता गोभी का अच्छे पतला काट के निकाल लीजिए। प्याज और ककड़ी को भी अच्छा पतला काट लीजिए। आपके पास गाजर है तो गाजर भी काट के उसमें काला नमक, नींबू का रस डालकर थोड़ी देर के लिए मिला के रख देंगी, तभी सब्ज़ी सब सॉफ्ट होएगा। मिला के अलग रख देंगी। अभी रोटी के लिए आटे के लिए एक कप मैदा, थोड़ा सा नमक और पानी डालकर आटा गूंद के रेडी कर लीजिए। एक पैन में तेल गरम करके चिकन पीसेस सबको डालकर अच्छे से सेक के निकाल लीजिए। सेक के निकालने के बाद रोटी रेडी कर लीजिए। रोटी रेडी करके उसके बाद उस पत्ता गोभी में चिकन पीसेस को छोटा सा काट के डाल दीजिए। उसी में मेयोनीज सॉस और ऑर्गेनो डालकर अच्छे से मिला लीजिए। अभी रोटी में केचप लगा लीजिए। लगा के उसके ऊपर मिला के रखा हुआ पत्ता गोभी को रख के अच्छे से रोल कर कर आप अलग से रख दीजिए। बच्चों को बहुत पसंद आएगा, एक बार ट्राई करके देख लीजिए। घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। Thank you.